हेलो एवरीवन, लास्ट क्लास में हम लोगों ने postulate of modern cell theories study किए थे और आज हम और उसमें आप लोगों को आ, मैंने बोला था कि postulate modern postulate of the cell theory ये आप लोगों को याद करना है, ध्यान में रखना है और उसके साथ साथ prokaryotic cell भी आप लोगों को prokaryotic cell की डायग्राम भी आप लोगों को ड्रॉ करनी है। तो आज हम <clears throat> जनरली काइंड्स ऑफ सेल्स ये टॉपिक स्टडी करने वाले हैं। ये टॉपिक नंबर है 5.2 kinds of cell. Living organism are group into two main categories और लिविंग ऑर्गेनिज्म है ये टू कैटेगरीज में ग्रुप हो रही है और इसमें कैटेगरीज कौन से है तो prokaryotes and the eukaryotes. Pro means क्या, जो प्रीवियसली आए हैं और इसे हम लोग बोलेंगे प्रोकैरियोट्स, एंड यूकैरियोट्स मीन्स क्या, जो लेटर ऑन आए हैं, प्रोकैरियोट्स के बाद आए हैं, इसे हम लोग बोलेंगे eukaryotes. Now the prokaryotes have the simple cellular organization while the eukaryotes exhibit high degree of the organization. देखिए ये जो प्रोकैरियोट्स है इसमें जनरली सिंपल सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन है, सिंपल सेल से बना है और उसके, उसके सेल में हम लोगों को बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी नहीं दिखेगी, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर नहीं दिखेगा। वाइल जो यूकैरियोट्स है इसमें high degree of the organization दिखेगा, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन दिखेगा और वही सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन हम लोगों को <clears throat> आज स्टडी करना है। नाउ सबसे फर्स्ट पॉइंट, पॉइंट ए, इसे हम लोग बोलेंगे prokaryotic सेल्स। तो prokaryotic सेल्स हम लोग सबसे पहले स्टडी करेंगे। देखिए prokaryotic cell की सबसे पहले तो हम लोग डायग्राम समझेंगे, what is exact prokaryotic cell. तो ये जो prokaryotic cell है उसमें आप लोगों को क्या दिख रहा है, तो एक डायग्राम दिख रही है, उसमें सबसे पहला पार्ट आप लोगों को दिख रहा है कि यहाँ पे एक फ्लैजेलम, इसे ही हम लोग बोलेंगे फ्लैजेला। Now ये जो फ्लैजेला है, ये फ्लैजेला क्या करेगा, ये फ्लैजेला सेल बॉडी को अटैच है। यहाँ पे ये फ्लैजे <clears throat> flagellum भी बोल सकते हैं, सेल बॉडी को अटैच है और with the help of flagellum ये जो prokaryotic cell है ये जनरली वन प्लेस से सेकंड प्लेस में मूवमेंट कर सकती है। इसके वजह से जनरली हम लोग बोल सकते हैं कि ये जो फ्लैजेलम है it help the cell cell body to move from one place to the another place. और ये जो prokaryotic cell है ये जनरली वाटर में प्रेजेंट है, इसके वजह से मूवमेंट अदरवाइज लोकोमोशन भी बोल सकते हैं, इसके लिए फ्लैजेलम हेल्प कर रहा है। नेक्स्ट है, अभी देखिए इसका इंटरनल जो स्ट्रक्चर है ये किस तरीके से है, तो यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा है सेल है, तो सेल के इनसाइड जनरली सेल वॉल, ये फर्स्ट जो है सेल, सेल को क्या कवर करती है, सेल वॉल। और जनरली उसके बाद आप लोगों को आउटर मोस्ट कैप्सूल दिख रहा है, तो सबसे पहले कैप्सूल और इसे हम लोग बोल सकते हैं स्लाइम लेयर अदरवाइज कैप्सूल। उसके बाद जो वॉल है इसे हम लोग बोलेंगे सेल वॉल, और next to the cell wall there is one membrane and that membrane is generally called as a plasma membrane. और प्लाज्मा मेम्ब्रेन उसके बाद इनसाइड हम लोग देखेंगे तो हम लोग बोल सकते हैं साइटोसोल। एक पर्टिकुलर हम लोगों को लेबल यहाँ पे गिवन है, इसे हम लोग बोलेंगे साइटोसोल। जनरली हम लोग बोलते हैं सेल के इनसाइड साइटोप्लाज्म होता है, तो यहाँ पे हम लोगों को क्या दिख रहा है, साइटोसोल दिख रहा है। और साइटोसोल उसके इनसाइड हम लोगों को दिख रहा है प्लाज्मिड, इसे ही हम लोग क्या बोलेंगे, डीएनए। जनरली प्रोकैरियोट में एक पर्टिकुलर जनरली एक सेल्फ रेप्लिकेटिंग बॉडी होती है, उसे हम लोग डीएनए बोलते हैं। तो बट, बट ये प्लाज्मिड के फॉर्म में है, तो इसे हम लोग बोलेंगे प्लाज्मिड। उसके साथ साथ हम लोगों को कुछ अमाउंट में फूड ग्रैन्यूल भी दिख रहे हैं, सेल के इनसाइड फूड ग्रैन्यूल है। एंड उसके बाद जनरली राइबोसोम है, तो राइबोसोम जो है जनरली इसके सब यूनिट होते हैं, fifty S sub unit, thirty S sub unit. तो यहाँ पे राइबोसोम के यहाँ सेवेंटी एस सब यूनिट प्रेजेंट है। उसके बाद जनरली हम लोग बोल सकते हैं कि सेल है तो सेल के इनसाइड जेनेटिक मटेरियल है, तो इसे हम लोग बोलेंगे क्रोमोसोम। बट जनरली क्रोमोसोम जो है इसमें वेल डेवलप नहीं है, क्योंकि ये कैसी है, prokaryotic cell है, प्रीवियसली आई है, इसके से क्रोमोसोम वेल डेवलप है क्या नहीं, बट इसमें जनरली न्यूक्लियोइड रीजन दिख रहा है। तो इस तरीके से हम लोग बोल सकते हैं कि जो prokaryotic cell है और इसमें लास्ट पोर्शन हम लोगों ने देखा कि फ्लैजेलम, तो इस तरीके से हम लोग सेल वॉल को जनरली डिफ्रेंशिएट कर, सॉरी prokaryotic cell को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे हम लोगों को सेल दिख रही है, कौन सी सेल है यहाँ पे, prokaryotic cell. Now prokaryotic cell में हम लोगों को दिख रही है cell body and the flagellum.
Cell body में हम लोगों ने देखा कि आउटर मोस्ट लेयर है, स्लाइम लेयर, इसे हम लोग बोलेंगे कैप्सूल। ओके, और कैप्सूल के बाद एक लेयर है, इसे वॉल है, इसे हम लोगों ने बोला है सेल वॉल। और next to the cell wall there is a one membrane is present and that membrane is called as a plasma membrane. और inside the plasma membrane there is a particular, uh, there is a fluid is present and that fluid is called as a cytosol. And next cytosol contain the food granules, इसके inside food granules है and it again contain the ribosome. Ribosome, there is a subunit of the ribosome, but um, यहाँ पे जो राइबोसोम है, राइबोसोम हम लोग बोल सकते हैं सेवेंटी एस राइबोसोम एंड इसमें आप लोगों को जेनेटिक मटेरियल दिख रहा है। What is exact genetic material? That genetic material is a chromosome and we generally called it nucleoid region. And next, uh, <clears throat> last one, जो सेल कैप्सूल है उसके साइड में, उम, यहाँ पे हम लोगों को पीला लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है। ये जनरली हम इसे क्या बोलेंगे? पीला। Okay, all of you understand diagram of the prokaryotic cell. जिसने, जिन, जो स्टूडेंट ने अभी तक prokaryotic cell की डायग्राम ड्रॉ नहीं की है, आप लोगों को सबको इसकी डायग्राम ड्रॉ करके शो करना है। ओके, देखिए यहाँ पे हम लोग थ्योरी देखेंगे। हम लोगों ने अभी तक देखा कि living organism two main categories में ग्रुप हो रहा है, प्रोकैरियोट एंड द यूकैरियोट। और जो प्रोकैरियोट है इसमें सिंपल सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन है, वाइल यूकैरियोट में high degree of the organisation है। Prokaryotic cell, now हम लोग देखेंगे description of the prokaryotic cell. The a prokaryotic cell, the cell in prokaryote show the following main features. It has chemically complex protective cell envelope. और इसके पास एक पर्टिकुलर सेल एनवलप है, बट ये कैसा है? सेल एनवलप का मेन फंक्शन कैसा है? ये प्रोटेक्टिव है, बट कैसा स्ट्रक्चर है? कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है। And it does not have well defined nucleus. और सेल है, हम लोग जनरली बोलते हैं कि सेल के इनसाइड न्यूक्लियस होता है, और न्यूक्लियस क्या करता है? Control all over the cell activity, cell activity को कंट्रोल करता है। बट जो prokaryotic cell है इसके पास हम लोग नहीं बोल सकते कि वेल डिफाइंड न्यूक्लियस है। And other membrane bound cell organelles. और हम लोगों ने हायर सेल अगर देखिए तो इसमें हम लोगों को क्या दिखता है? अगर सेल है तो सेल के इनसाइड प्रोमिनेंट न्यूक्लियस दिखता है, उसके सराउंडिंग में न्यूक्लियोलस दिखता है, और हम लोगों को अदर सेलुलर ऑर्गेनेलीज भी दिखती है, other membrane bound cellular organelles दिखती है। बट यहाँ पे prokaryotic cell में हम लोगों को ऐसा नहीं दिख रहा है। Cell envelope is a three layer, और ये जो इसका सेल एनवलप है ये कैसा है?
थ्री लेयर है। Structure with the outer glycocalyx, middle cell wall and inner plasma membrane. देखिए ये जो आउटर मोस्ट सेल एनवलप है तो फिर से ये कैसा है, थ्री लेयर स्ट्रक्चर से बना है। तो थ्री लेयर स्ट्रक्चर कौन सा है, तो आउटर मोस्ट ग्लाइकोकैलिक्स, इसे हम लोग आउटर मोस्ट लेयर को क्या बोलेंगे, glycocalyx. And middle cell wall, middle को क्या बोलेंगे, सेल वॉल देख बोलेंगे। देखिए this is a cell wall and inner plasma membrane. और इसे ही हम लोगों ने क्या बोला है, जो सेल एनवलप है, कैप्सूल है, ये थ्री लेयर से बना है। Glycocalyx is present as either slime layer, loose sheath or the capsule um, tough. Bacteria are better observed when stain. अभी देखिए ये जो ग्लाइकोकैलिक्स है जनरली, जनरली लूज शीथ है, आइदर स्लाइम लेयर से बनी होती है और कैप्सूल एक पर्टिकुलर लेयर से बनी होती है, इसे हम लोग बोलेंगे लूज शीथ, अदरवाइज उसे ही स्लाइम लेयर बोला है, अदरवाइज इसे हम लोग क्या बोलेंगे, टफ कैप्सूल से बना है, ऐसा बोल सकते हैं। Bacteria are better observe when stain. और हम लोग बोलते हैं कि ये जो बैक्टीरियाज है जनरली ये कब ऑब्जर्व होते हैं, वेन हम लोग क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर इसको स्टेन देते हैं। जनरली हम लोग बोल सकते हैं कि gram negative bacteria, gram positive bacteria, तो इसे हम लोग जनरली स्टेन करते हैं, स्टेन करते हैं। तो जनरली अगर इन्होंने स्टेन को जनरली रिस्पॉन्स दिया, स्टेन गेन किया, तो हम लोग बोलते हैं कि जनरली एक ग्राम स्टेन है तो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव। देखिए यहाँ पे आप लोगों को स्टेनिंग मेथड दी है। The most following staining method is a gram staining. Bacteria को अगर हम लोगों को स्टेन करना है, क्योंकि हम लोगों को जो बैक्टीरिया है, बैक्टीरियल सेल कैसे कब ऑब्जर्व होती है, जब हम उसको स्टेन करते हैं। तो यहाँ पे एक पर्टिकुलर मेथड है, स्टेनिंग मेथड, इसे हम लोग बोलेंगे ग्राम स्टेनिंग। और ये सबसे पहले किसने डेवलप की है, it is developed by the Danish bacteriologist Hans Christian Gram. And the cell wall, uh, according to the Gram, the cell wall is made up of a peptidoglycan. किससे बनी है सेल? पेप्टिडोग्लाइकेन से बनी है in the gram positive bacteria. जो बैक्टीरिया ग्राम पॉजिटिव है, ग्राम स्टेन को गेन करता है, तो इसमें जो सेल वॉल है, ये सेल वॉल का केमिकल कंपोजिशन डिफरेंट डिफरेंट इस इससे बना है, जैसे ग्लाइकेन, पेप्टिडोग्लाइकेन, म्यूरिन, तो cell wall, the cell wall is made up of a peptidoglycan. जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है उसमें सेल वॉल पेप्टिडोग्लाइकेन से बनी है। And murein in the gram negative bacteria, जो ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है उसमें सेल वॉल किससे बनी है? म्यूरिन से बनी है। It give the mechanical strain to the cell. और <clears throat> ये जो सेल वॉल होती है तो ये सेल वॉल क्या करती है, तो जो भी बैक्टीरियल सेल है उसे एक पर्टिकुलर मैकेनिकल स्ट्रेन प्रोवाइड करती है। And cell membrane is a phospholipid bilayer. और हम लोग बोल सकते हैं कि सेल मेम्ब्रेन हो, होती है तो जनरली किससे बनी है, तो लिपिड बायलेयर। तो ये किससे बनी है? फॉस्फोलिपिड बायलेयर से बनी है, two layer of the lipid. तो हम लोग बोल सकते हैं cell wall is made up of phospholipid bilayer. All this structure give the protection to the cell and also help in a intra, uh, intercellular transport. ये जो स्ट्रक्चर है ये क्या करेगा, सेल को प्रोटेक्शन देगा एंड किसमें हेल्प करेगा, इंटरसेलुलर ट्रांसपोर्ट। तो सेल टू सेल, सेल के इनसाइड जो भी ट्रांसपोर्ट होगा तो इंटरसेलुलर बोलेंगे। सेल के इनसाइड है तो इंटरसेलुलर ट्रांसपोर्ट के लिए generally cell membrane generally help करेंगे। And, uh, in motile bacteria, motile bacteria means क्या, तो जो बैक्टीरिया वन प्लेस से नेक्स्ट प्लेस में ट्रांसफ़र कर, सॉरी मूवमेंट कर सकता है, मूवमेंट जो कर सकता है इसे हम लोग क्या बोलेंगे, motile. In motile bacteria either cilia और फ्लैजेला आर फाउंड. क्या प्रेजेंट होता है, सिलिया अदरवाइज द फ्लैजेला। आप लोगों को मैंने यहाँ पे बताया कि what is flagella. देखिए ये फ्लैजेला और सिलिया मीन्स क्या, तो लाइक that ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं सिलियरी। तो इसके हेल्प से ये जनरली क्या कर सकते हैं, बैक्टीरिया को मोटिलिटी मिलती है। मोटिलिटी मीन्स क्या, तो वन प्लेस से नेक्स्ट प्लेस में वो ट्रांसफ़र हो सकते हैं। तो इन बोल सकते हैं इन मोटाइल बैक्टीरिया, जो बैक्टीरिया मोटाइल होता है उसमें आइदर सिलिया प्रेजेंट होता है अदरवाइज फ्लैजेला प्रेजेंट होता है। Cilia otherwise flagella for the movement. Both are driven by the rotatory movement and produced by the basal body. और ये जो सिलिया एंड the flagella है वो कौन प्रोड्यूस कर रहा है, बेसल बॉडी। बेसल बॉडी कौन है, ये बेसल सेल बॉडी है, यही प्रोड्यूस कर रही है। Which work as a motor and other part are filament and the hook. और अदर इसका जो पार्ट है तो ये जनरली किससे अटैच होता है, तो फिलामेंट are the hook से अटैच होता है। Some other surface projection are.
Tubular pili which help in intercellular communication और इसमें सम अदर सरफेस प्रोजेक्शन है और सम अदर सरफेस प्रोजेक्शन इसे हम लोग क्या बोलेंगे? पीलिया, पीला। और ये कैसे है? ट्यूबुलर है। एंड जनरली कि, किसमें हेल्प कर रहे हैं? In a intercellular communication, intercellular communication and fimbriae for clinging to the support. और इसके साथ साथ और भी एक पार्ट है, इसे हम लोग क्या बोलेंगे? फिम्ब्रिए। और ये फिम्ब्रिए किसके, हम्म, किसके लिए हेल्प हो रही है? For from the for the clinging to support means क्या? तो अगर, हम्म, अगर ये बैक्टीरियल सेल को जनरली, अ, एक पर्टिकुलर सबस्ट्रेटम को भी अटैच होना है तो इसे हम लोग बोलेंगे क्लिंगिंग के लिए कौन हेल्प कर रहा है? फिम्ब्रिए हेल्प कर रहे हैं। And the cell membrane show the infolding call as a mesosome. तो ये जो सेल मेम्ब्रेन है इसमें एक पर्टिकुलर फोल्डिंग होती है। सपोज ये जनरली सेल है तो इसमें एक पर्टिकुलर इस तरीके से फोल्डिंग होती है और इसे ही हम लोग क्या बोल सकते हैं? मीजोजोम्स। इसे ही हम लोग क्या बोल सकते हैं? मीजोजोम बोल सकते हैं, which help in a cell wall formation and DNA replication. और ये किस में हेल्प करती है? तो ये जो हमारी सेल वॉल है उसके फॉर्मेशन में and the formation of the DNA A, and the DNA replication. Replication means क्या? डुप्लीकेशन। डीएनए का जब डुप्लीकेशन होता है, सेम कॉपी बनाता है, तो उसे हम लोग रेप्लिकेशन अदरवाइज डुप्लीकेशन बोलते हैं। तो ये जो सेल मेम्ब्रेन जो है ये क्या शो करती है? फोल्डिंग शो कर रही है। इसे हम लोगों ने मीजोसोम बोला है। और मीजोसोम किसमें हेल्प कर रहा है? Which help in a cell wall formation. ये जो सेल वॉल है उसके फॉर्मेशन में हेल्प कर रही है एंड the DNA replication में भी हेल्प कर रही है। Some bacteria specially photosynthetic cyanobacteria, हम लोग बोल सकते हैं कि कुछ बैक्टीरिया है जनरली ये कैसे होते हैं? फोटोसिंथेटिक साइनोबैक्टीरिया, इसे हम लोग ब्लू ग्रीन अलगा भी बोलते हैं। तो show the more longer extension called as a chromatophore, और एक पर्टिकुलर एक्सटेंशन शो कर रहे हैं, इसे हम लोगों ने बोला है chromatophore. They carry the photosynthetic pigment, और इसे फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया क्यों बोला है? तो इसके पास पर्टिकुलर पिगमेंट है, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है। And the cytoplasm contain the dense particle call as a ribosome. इसके साइटोप्लाज्म में डेंस पार्टिकल प्रेजेंट है, इसे हम लोगों ने क्या बोला है? राइबोसोम बोला है। आर डिस्क्राइब, और ये जो राइबोसोम है ये हेल्प कर रहे हैं किसके, किसके लिए? It help in a protein synthesis. और प्रोटीन सिंथेसिस के लिए राइबोसोम क्या करते हैं? हेल्प करते हैं। And ribosome are describe by their sedimentation rate in the Svedberg's unit. और राइबोसोम कैसे डिस्क्राइब होता है? By their sedimentation rate in the सेवबर्ग्स यूनिट और उसके पास पर्टिकुलर यूनिट है तो इसे हम लोग बोलते हैं कि कौन सा यूनिट है। तो इसमें बैक्टीरियल राइबोसोम, बैक्टीरिया में जो राइबोसोम प्रेजेंट है जनरली कौन सा होता है, seventy S, seventy S ribosome. तो इसके सब यूनिट होते हैं, तो generally larger sub unit fifty S and plus smaller sub unit thirty S. तो हम लोग कभी भी बोल सकते हैं कि सेवेंटी एस राइबोसोम अगर इसका जनरली डिस्ट्रीब्यूशन करना है तो हम लोग बोल सकते हैं ये सेवेंटी एस राइबोसोम कौन से सब यूनिट से बना होता है, larger sub unit fifty S plus smaller sub unit thirty S. तो यहाँ तक आप लोगों को जो prokaryotic cell है इसमें हम लोगों ने देखा कि prokaryotic cell complex structure है, इसमें जनरली प्रोटेक्टिव सेल एनवलप होती है एंड <clears throat> जनरली जो prokaryotic cell है उसमें वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस नहीं होता है, अदरवाइज मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलिज्म नहीं होती है, सेल एनवलप थ्री लेयर से बना होता है, आउटर मोस्ट ग्लाइकोकैलेक्स बोलेंगे, मिडल को सेल वॉल बोलेंगे और इनर को प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलेंगे, ग्लाइकोकैलेक्स जनरली स्लाइम लेयर बोलेंगे। और जनरली ये जो बैक्टीरियल सेल है पर्टिकुलर जनरली <clears throat> स्टेन में ये हम लोगों को दिखती है और कौन सा स्टेन है, ग्राम स्टेन, उसके according generally gram positive otherwise gram negative वो हम लोग बोल सकते हैं बैक्टीरियल सेल। और बैक्टीरियल सेल में सेल मेम्ब्रेन जो है वो फॉस्फोलिपिड बायलेयर से बनी है और इसमें हम लोगों को कुछ स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसे हम लोगों ने बोला है ट्यूबुलर पिलाई और इसमें पर्टिकुलर मेम्ब्रेन दिख रही है, इनफोल्डिंग दिख रही है, इसे हम लोगों ने मीजोसोम बोला है और वो cell wall formation and DNA replication में हेल्प करती है। एंड सम बैक्टीरिया को फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया बोला है, उसमें लॉन्गर एक्सटेंशन है, इसे क्रोमेटोफोर बोला है और इसमें पर्टिकुलर फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं और इसमें डेंस पार्टिकल होते हैं, इसे हम लोगों ने राइबोसोम बोला है और प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प कर रहे हैं। और जनरली सब यूनिट कौन से है, सेवेंटी एस और ये fifty S and thirty S sub unit से बने।